अब इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि हमने इस statistics की सीरीज़ के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो पढ़नी है, ठीक है। उन चीज़ों के बारे में देखते हैं ताकि मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको टॉपिक्स के साथ हवाला दे के बताऊं कि हम क्या करने वाले हैं इन आने वाले दिनों के अंदर। तो मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूं और टॉपिक वाइज मैं चीज़ों को यहाँ पे लिखता जाऊंगा, यानी कि कंटेंट क्या होगा हमारा statistics के पूरे कोर्स का। कंटेंट के अंदर आ, मैं यहाँ पे आपको वन बाय वन करके चीज़ें जो हैं वो लिख के दिखाता हूँ, and then it would be easier for us to to grasp these things together, ठीक है। सबसे पहले हमने देखना है, मैं यहाँ पे इसको वाइट कलर से लिखता हूँ। सबसे पहले स्टैट क्या है, statistics का इंट्रोडक्शन, ठीक है, statistics इंट्रो। ये मैं हैंड रिटन क्यों बता रहा हूँ ताकि आपको समझ आए, इंट्रो जो हम आज कर रहे हैं। फिर हमने देखना है डेटा क्या है, ठीक है, कौन से फाइव पिलर्स हैं जो डेटा के ज़रूरी हैं फॉर स्टैट, जो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिए हैं फाइव पिलर्स, ठीक है। नंबर थ्री, हम देखेंगे कि डेटा की टाइप्स कितनी हैं, डेटा टाइप्स, ठीक है। अब डेटा टाइप जो है इसी पे डिपेंड करता है कि आप डेटा को मेजर कैसे करते हैं। सो लेवल और scales of measurement, scales of measurement यानी कि आप डेटा को काउंट करते हैं, मेजर करते हैं या क्या करते हैं, ठीक है। और डेटा की टाइप्स के अंदर आपके पास काफ़ी किस्म का डेटा आ जाता है, qualitative, quantitative, categorical, numerical, so on और सो फोर्थ, बाकी चीज़ें भी हम देखेंगे। फिर नंबर फिफ्थ पे हम जाएंगे ख़ास तौर पे जो हमारा डेटा कलेक्शन एंड सैम्पलिंग की टेक्निक्स हैं, data collection and sampling, data sampling. जो चीज़ मैं आपको अभी बता के हटाऊँ वो बहुत ज़रूरी है डेटा सैम्पलिंग के अंदर, इस वजह से हम इसको बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे। फिर हम डेटा को विजुलाइज कैसे किया जाता है उस पर अच्छा खासा काम करेंगे, डेटा विजुअलाइजेशन पे, ठीक है, यानी कि कौन से प्लॉट का मकसद क्या है, ठीक है, और कॉमन टूल्स कौन कौन से हैं, हिस्टोग्राम, बार प्लॉट, बाकी सारी चीज़ें हम देखेंगे। फिर हम मूव करेंगे नंबर सेवन पे ईडीए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो data science और data analysis के अंदर हर जगह पे यूज़ होता है, और इसका मकसद क्या है, इसका मकसद सिर्फ एक है, एक्सप्लोर द डेटा, यानी कि एक्सप्लोरेटरी data analysis. और इसके अंदर स्टैटिस्टिकल टूल्स यूज़ करके हम ईडीए एनालिसिस करेंगे फॉर द डेटा, और ये हर फील्ड के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर इसी के साथ जब हम एक्सप्लोरेटरी data analysis कर रहे होंगे उसी के अंदर हमारे पास टर्म्स और भी यूज़ होती हैं डिस्क्रिप्टिव statistics की, डिस्क्रिप्टिव statistics, यानी कि हम चेक करेंगे कि हमने डिस्क्रिप्टिव statistics, statistics जो है वो कैसे पढ़नी है। अब डिस्क्रिप्टिव statistics में सारा आ जाता है कि सेंट्रल टेंडेंसी क्या है, सेंट्रल टेंडेंसी यानी कि मीन मीडियन मॉड इसी के अंदर आएंगे, यानी कि mean median and mode, mean जो है मीडियन एंड मॉड, ठीक हो गया। फिर हम करेंगे इन, इनको मेजर कैसे करना है। फिर उसके बाद सेंट्रल टेंडेंसी के बाद अगली चीज़ आ जाती है वेरिएबिलिटी या वेरिएंस जिसे हम बोलते हैं, वेरिएबिलिटी, यानी कि सेंटर तो है किसी चीज़ का लेकिन वो वेरी भी कर रहे हैं, जिसके अंदर आपके पास रेंज आ जाती है, वेरिएंस आ जाता है, रेंज वेरिएंस एंड then आपके पास जो अगली चीज़ आ जाती है that is standard deviation. Standard deviation आप में से काफ़ी लोगों ने अच्छी खासी यूज़ की होगी, इसको कहते हैं वेरिएबिलिटी। फिर इसके बाद जो अगला काम करेंगे डिस्क्रिप्टिव statistics के अंदर ही, वो हम चेक करेंगे डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन। तो अगला पिलर हमारा इसी के अंदर होगा डेटा डिस्ट्रीब्यूशन का, ठीक है। इस पे हम चेक करेंगे कि डेटा नॉर्मलाइज है नहीं है, डेटा की स्क्यूनेस कितनी है, कर्टोसिस कितनी है, स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस, ये मैं आपको पढ़ाऊंगा बड़ी डिटेल में। सो ये मैं क्यों कंटेंट बता रहा हूँ ताकि आपके माइंड में रहे कि हमने करना क्या है। देन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी इसी के अंदर आती है, नॉर्मल कौन सी है, नॉर्मल है या नहीं है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के क्या फ़ायदे हैं और क्यों हर किसी की ज़ुबान पे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो हर दफ़ा आता रहता है। फिर हम देखेंगे इसके साथ ही नंबर नाइन पे प्रोबेबिलिटी कि होती क्या है probability. Number nine probability theory, probability theory हम पढ़ेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है for machine learning and AI. अगर आप उसमें जंप करना चाहते हैं तो प्रोबेबिलिटी आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है। इसके अंदर बेजियन थ्योरम या बेस थ्योरम जिसे हम बोलते हैं वो पढ़ेंगे और बेजियन statistics को भी थोड़ा सा टच करेंगे, statistics को, ठीक है। फिर हम चलेंगे आगे नंबर टेन पे इन्फ्रेंशियल statistics, जिसके अंदर आप हाइपोथेसिस बनाते हैं इन्फ्रेंशियल statistics पे। और इन्फ्रेंशियल statistics क्या होती है, जिसमें आप दो किस्म के हाइपोथेसिस बनाते हैं, पॉपुलेशन को देखते हैं, पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल क्या होता है, पॉप वर्सेस सैंपल, जो अभी मैंने आज भी आपको एग्जांपल दी उसको हम पढ़ेंगे, फिर आगे मूव करेंगे, ठीक है। फिर सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन की थ्योरी को हम देखेंगे, सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है। फिर हम यहीं पे देखेंगे कॉन्फिडेंस इंटरवल्स क्या होते हैं, ठीक है, और बाकी फिर प्रैक्टिकल एप्लीकेशन इसकी देखेंगे। फिर इसके बाद हम आगे मूव करते हुए देखेंगे हाइपोथेसिस टेस्टिंग, हाइपोथेसिस टेस्टिंग। हाइपोथेसिस क्या होता है, बनाना कैसे होता है और इसको टेस्ट कैसे करना है। और यहाँ पे हम डिफरेंट किस्म के हाइपोथेसिस टेस्टिंग जो हैं, अ, टेस्टिंग जो है उसको दे-, उसको यहाँ पे अंडरस्टैंड करेंगे। फिर जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है टाइप्स ऑफ एरर्स, ये स्टैट के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Types of error, type 1 error and type 2 error, type 1 and type 2 error, इसको हम देखेंगे। And then we will see common statistical tests. मैं यहीं पे इसको ले आता हूँ, कॉमन स्टैटिस्टिकल टेस्ट्स। ये हम कॉमन स्टैटिस्टिकल टेस्ट्स को एनालाइज करके देखेंगे किस तरीके से कंपेयर किया जाता है मीन्स को और बाकी चीज़ों को। और इसी के अंदर हम जो मेन चीज़ देखेंगे वो यूनिवेरिएट एनालिसिस देखेंगे, बाईवेरिएट एनालिसिस देखेंगे एंड मल्टीवेरिएट, मल्टीवेरिएट भी देखेंगे, एनालिसिस वगैरह हम करेंगे, ठीक है। फिर हम देखेंगे पी वैल्यूज़ क्या होती हैं। अक्सर औकात आपके पास पी वैल्यूज़ आ जाती हैं, आपको पता नहीं होता क्या करना है। पी वैल्यूज़ एंड सिग्निफिकेंस कैसे एक दूसरे पे डिपेंड करती हैं, इनको हम गौर से देखने वाले हैं, ठीक है। फिर इसके बाद यहीं से स्टैट पढ़ते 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 डिफरेंट, अ, जो एनालिसिस करते करते हम मशीन लर्निंग की तरफ फिर मूव करेंगे लेटर ऑन, जिसमें रिग्रेशन आ जाएगी और statistics किस तरीके से मशीन लर्निंग में यूज़ होती है, ये सारे के सारे एनालिसिस हम देखेंगे। पैरामेट्रिक क्या होता है, नॉन पैरामेट्रिक क्या होता है, टाइम सीरीज़ को कैसे डील करना है, डायमेंशनलिटी रिडक्शन क्या होती है, एडवांस टॉपिक्स कौन कौन से हैं statistics के, बेजियन statistics क्या होती है। फिर हमारे पास डिफरेंट किस्म के कैपस्टोन प्रोजेक्ट भी इंशाल्लाह हम इस पे करेंगे। ये सब आपको बताने का मकसद ये है कि आपको सिर्फ एक आइडिया दे दिया जाए कि जो आप पढ़ने जा रहे हैं उसमें किस तरीके से हमारा सिलेबस जो है वो कवर होगा और कैसे हम आगे लेके चलेंगे अपने स्टैटिस्टिकल कॉन्सेप्ट्स को। आपको अगर कुछ भी नहीं आता डोंट वरी, आज हमने स्टार्ट ले लिया हुआ है और आहिस्ता आहिस्ता हम आगे मूव कर रहे हैं। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया इस वीडियो को और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज़ डू इट। हम फिर अपने नेक्स्ट लेक्चर की तरफ मूव करते हैं।